Hello dear friends, welcome back to R.D. Medical Science channel. तो डियर फ्रेंड्स, आज आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे kidney stone के बारे में, यानी कि जो गुर्दे में पथरी बनती है उसके बनने के क्या कारण होते हैं और कैसे हम इस पथरी से बच सकते हैं और क्या इसका इलाज होता है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आप सभी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को देखने के बाद वीडियो को लाइक और अपने फैमिली मेम्बर्स में अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी बताऊंगा किन कारणों से हमें, और दूसरी ज़रूरी बात ये होती है कि हम इस पथरी की जांच क्यों करवाते हैं। सबसे ज़रूरी बात यहाँ पर यह है कि जो पथरी निकलती है kidney से या गोल ब्लैडर से, कहीं से पथरियाँ निकलती हैं बॉडी के अंदर से, उसकी हमें जांच करवानी क्यों ज़रूरी है तो लेबोरेटरी से। सबसे ज़रूरी बात ये होती है कि उससे हम क्यों ज़रूरी होती है। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आप सभी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, पूरा सुनिएगा वीडियो को, और वीडियो को सुनने के बाद में वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा फैमिली मेम्बर्स में। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इमेज में, ये है kidney stone, यानी जो गुर्दे के अंदर जो पथरी बनती है वो पथरी है, उसकी जांच करवाई गई है यहाँ पे। ठीक है, ये स्टोन है, स्टोन एनालिसिस है by F T I R. F T I R का एक मेथड होता है, एक टेक्निक होती है जिसके अंदर स्टोन को काट के उसका मेजरमेंट किया जाता है और उससे हमें ये पता चलता है कि जो स्टोन है ये किस चीज़ की बनी हुई है, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड की बनी हुई है, कैल्शियम की बनी हुई है, या यूरिक एसिड की बनी हुई है, या प्रोटीन की बनी हुई है, या फैट की बनी हुई है, किस चीज़ की बनी हुई है ये फैट, तभी हम उस चीज़ पर आइडिया लगा पाएंगे कि भाई फैट हमारी जो स्टोन है किस चीज़ की बनने लग रही है बॉडी के अंदर। ठीक है, तो ये होता है मेथड इसका। अब यहाँ पे देखिए ये है kidney stone, जो kidney के अंदर जो पथरी निकली थी उसकी हमने जांच करवाई है यहाँ पे, और उस जांच में हमें पता चला है कि इसका जो वेट है वो है zero point one seven gram इसका वेट है। और बनी हुई किस चीज़ कंपोजिशन देखो, जो कंपोजिशन यहाँ पे बता रखी है वो है इनकी पथरी यहाँ पे बनी किस चीज़ की है। कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट नब्बे percent, calcium oxalate dihydrate ten percent, यानी कि जो कैल्शियम ऑक्सलेट होते हैं, कैल्शियम की बात नहीं है यहाँ पे, कैल्शियम ऑक्सलेट की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। ठीक है, ये नहीं कि आपको पता चल गया जी कैल्शियम की पथरी बनी और आपको कैल्शियम को बंद कर देंगे, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। कैल्शियम बंद करना, आपको वीडियो पूरा दिखा के मैं आपको बताऊंगा। ये जो पथरी बनी हुई है ऑक्सलेट की बनी हुई है। ऑक्सलेट क्या होते हैं, वो पत्थर होते हैं जो हमारे बॉडी में बनते रहते हैं धीरे धीरे। ठीक है, और ये पत्थर जो होते हैं हमें कुछ ऐसी डाइट भी होती है जिनकी वजह से हमें शरीर में बनते हैं, तो हमें वो खाने में वो चीज़ें बंद करनी पड़ती है जिनकी वजह से बनते हैं। अब ये बनते क्यों हैं, देखिए उसके बारे में उन्होंने यहाँ पे बता रखा है।
Kidney stone develops when urine become super saturated with crystal forming substance such as calcium, uric acid, oxalate इत्यादि। यानी कि जो kidney stone होती है वो क्यों बनती है? जब हमारा यूरिन होता है वो सुपर सैचुरेटेड हो जाता है। किन चीज़ से? जब हमारे यूरिन के अंदर कैल्शियम की मात्रा, यूरिक एसिड की, ऑक्सलेट की, इन सभी की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है और वो टर्बिड टाइप का हो जाता है, बहुत ज़्यादा सैचुरेटेड हो जाता है, उस कंडीशन में ये kidney stone बनने लगती है। Kidney stone को क्या कहते हैं? इसको या तो renal calculi बोलते हैं या इसको नेफ्रोलाई नेफ्रोलिथियासिस बोलते हैं, ठीक है। ये वर्ड जहाँ पे लिखा मिलेगा आप समझ जाए kidney stone है। तो ये सुपर सैचुरेट यानी कि जो हमारे यूरिन के अंदर क्रिस्टल की मात्रा ज़्यादा हो रखी है, कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा हो रखी है, यूरिक एसिड की या ऑक्सलेट, इस तरह की जो चीज़ें यूरिन के अंदर ज़्यादा जाने लगती हैं और हम लोग बॉडी के अंदर पानी कम पीते हैं तो उसकी वजह से ज़्यादा हो जाते हैं बॉडी में और ये धीरे धीरे इनकी स्टोन बनने लगती हैं। देखो यहाँ पे इन्होंने बताया था रिजल्ट फ्रॉम डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी या फिर जेनेटिक प्री प्रीडिस्पोजिस्टर यानी फैमिली में किसी एक को होती रहती है, जेनेटिक हो जाती है, फैमिली टू फैमिली चलती रहती है बीमारी, ठीक है। या फिर डिहाइड्रेशन शरीर में पानी की कमी की वजह से होने लगती है। Due to decrease in urinary concentration of substance such as magnesium citrate इत्यादि। या फिर कौन से कारण हो सकते हैं, हमारे यूरिन के अंदर आपको मैग्नीशियम की कमी हो रखी है या साइट्रेट वाली चीज़ें आप कम ले रहे हैं, यानी कि जो खट्टी चीज़ें होती हैं जिनमें साइट्रेट होता है ज़्यादा, विटामिन सी होता है, वो मात्रा में आप कम ले रहे हैं और आपके शरीर यूरिन के अंदर में मैग्नीशियम की कमी है, तब भी स्टोन बनने लगती है। Inhibit stone formation. Kidney stones tend to our recur approximately 50% patient who from one stone from another in ten per ten year. Kidney stones क्या होती हैं, आपको एक बार हो जाती है, 50% लोगों में ये पाया गया है, अगर किसी को एक बार kidney stone हो जाती है उसको ये बार बार होती रहती है। टेन ईयर के अंदर आपको फिर से दोबारा kidney stone हो जाती है, तो ये इन्होंने यहाँ पे बताया है। या तो आपको और कुछ ऐसे भी पेशेंट होते हैं जो पेशेंट मोटापा में शिकार होते हैं, जिनको ओबिसिटी होती है, ज़्यादा मोटे होते हैं, जिनको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम होती है और जिनको डायबिटीज होती है, जिनको शुगर होती है, उन लोगों में भी kidney stone अक्सर होती रहती है। Patient with multiple kidney stone 24 hours urine chemistries should be measured by identify abnormality. ठीक है, जिन लोगों को बार बार kidney stone होती है, मल्टी kidney stones होती है, उनको 24 घंटे के यूरिन में कुछ केमिस्ट्री के टेस्ट होते हैं, वो भी करवाने बहुत ज़रूरी होते हैं, जैसे कि यू ट्वेंटी फोर आवर्स का कैल्शियम, ट्वेंटी फोर आवर्स का यूरिन यूरिक एसिड है, ट्वेंटी फोर आवर्स में कैल्शियम ऑक्सलेट करवाना, ये सब केमिस्ट्री टेस्ट होते हैं। तो उससे ये पता चलता है चौबीस घंटे की यूरिन में ये जो आपका कैल्शियम है, यूरिक एसिड है, क्रिस्टल है, कितने निकलने लग रहे हैं, कितने मिल रहे हैं उसके अंदर। ठीक है, यहाँ पे आप डाइट की बात करते हैं, उन्होंने यहाँ पे डाइट भी बता रही है kidney stone में क्या खाना चाहिए, देखते हैं।
देखिए यहाँ पे कैल्शियम ऑक्सलेट मिक्स, यहाँ पे दोनों कैल्शियम ऑक्सलेट को मिक्स करके बताया इन्होंने। फ्रीक्वेंसी क्या है, पिछहत्तर प्रतिशत जो स्टोन बनती है, पथरी बनती है, वो आपकी इन्हीं की बनती है, कैल्शियम ऑक्सलेट की। ठीक है, आपको मैं आगे ये भी बताऊँ सबसे ज़्यादा पथरियाँ कहाँ पे बनती हैं, उनको क्या खाना चाहिए हमें, क्या क्या किन किन कारणों से बनती है, और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो पथरी वाले व्यक्ति को बिल्कुल ही नहीं खानी चाहिए। ठीक है, पिचहत्तर परसेंट ऑक्सलेट की वजह से ये स्टोन बनती है, कैल्शियम फॉस्फेट की वजह से पाँच परसेंट बनती है, और मैग्नीशियम अमोनियम फॉस्फेट की वजह से दस से बीस परसेंट, यूरिक एसिड की वजह से पाँच से दस परसेंट स्टोन बनती है। अब कैल्शियम ऑक्सलेट की वजह से भाई स्टोन क्यों बनती है, कॉजेज है यहाँ पे कारण बनने के कारण। देखिए हाइपर कैल्सीयूरिया, या तो यूरिन के अंदर आपका कैल्शियम ज़्यादा जाने लग रहा है, विद हाइपर कैल्शियमिया हाई मात्रा में कैल्शियम हो रखा बॉडी के अंदर, या किसी को पैराथायरॉयड की प्रॉब्लम, पैराथायरॉयड हार्मोन होता है ये भी उसकी मात्रा ज़्यादा हो रखी है बॉडी में, या विटामिन डी की मात्रा ज़्यादा हो रखी है, किसी को मैलिग्नेंसी, कोई कैंसर वगैरह है किसी को शरीर में, उस कंडीशन में आपको ये स्टोन बनने लगती है। Idiopathic hyper calciuria, idiopathic hyper calciuria क्या होती है, हमारे बॉडी में कई बार कैल्शियम की मात्रा नॉर्मल होती है तो उसका हमें कारण से पता नहीं चल पाता कि हमारी पथरी बन किस रही है। ठीक है, disease of uncommon unknown causes, यानी उस बीमारी का हमें कारण का नहीं पता है। ठीक है, वो उसकी वजह से भी kidney, kidney stone जो होती है बनने लगती है। या फिर आपको हाइपोसाइट्रिक यूरिया, यानी कि बॉडी के अंदर साइट्रिक वाली चीज़ जो है, low amount of citric in the urine form main common factors होते हैं। साइट्रिक आपने पहले मैंने बताया था, जो खट्टी चीज़ें होती हैं वो कम लेते हैं बॉडी के अंदर, उनके अंदर साइट्रिक वाली चीज़ें कम हो जाती है, उसकी वजह से होने लगती है। एल्कलाइन यूरिन, यूरिन की जो पीएच है वो ज़्यादा चली जाती है, seven point eight, seven point five है या eight point zero, eight point five है, नाइन ऐसे चली जाती है। लो यूरिन वॉल्यूम, यूरिन की मात्रा कम आना, यानी कि हम पानी कम पियेंगे तो यूरिन भी कम आएगा। हाई डोज ऑफ विटामिन सी, या तो हम विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा लंबे टाइम से लेने लग रहे हैं। ठीक है, विटामिन सी में क्या होता है, यूरिन अधिक मात्रा में कैल्शियम ऑक्सलेट एक्सक्रेट करती है विटामिन सी। ठीक है, increase urine oxalate excretion, high मात्रा में अगर हम विटामिन सी लेंगे तो इंक्रीज यूरिनरी ऑक्सलेट एक्सक्रेशन होता है उसमें। और आपका मेटाबॉलिक सिंड्रोम, मेटाबॉलिक ये आपके बॉडी की पीएच ज़्यादा एसिडिक चली जाती है, ज़्यादा एल्कलाइन हो जाती है, वो उसकी वजह से भी kidney stone बनने लगते हैं। बोवल सिंड्रोम्स क्या होते हैं, हमारी जो इंटेस्टाइन होती है वो कई बार क्या होती है, हमारी इन चीज़ों को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती हैं, जैसे कि कैल्शियम को या फैट वगैरह को, इन चीज़ों को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती प्रॉपरली, उसकी वजह से भी kidney stone वगैरह बढ़ने लगती हैं। डिस्टल रीनल ट्यूबुल्स में भी यही होता है कि आपका जो kidney के अंदर है रीनल एसिडोसिस हो रखा है, ज़्यादा पीएच ज़्यादा लो चली जाती है उसकी वजह से, या पैराथायरॉयड या chronic UTI infection, urinary tract infection की वजह से। ठीक है, ये इनके कॉमन कारण है यहाँ पे, इन्होंने ये चीज़ें बताई यहाँ पे।
हाइपर यूरिकोसूरिया क्या होता है? यूरिक एसिड यानी कि बॉडी के अंदर यूरिक एसिड की मात्रा का अधिक निकलना, ठीक है। 24 घंटे में आपका मोर जो मेल्स होते हैं उनके अंदर 800 मिलीग्राम से अधिक यूरिक एसिड निकलने लग रहा है और फीमेल्स होते हैं उनके अंदर 750 मिलीग्राम वो यूरिक एसिड रिमूव होने लग रहा है यूरिन के अंदर। तो ये मेजरमेंट किया जाता है 24 घंटे के सैंपल के द्वारा, ठीक है। अब यहाँ पर तो ये हमें पता चला कि हमारी भाई पथरी जो है किन कारण से बढ़ने लग रही है। अब यहाँ पे बात करते हैं डाइट की। देखो एक तो मैं पहले आपको ये बता देता हूँ पथरी जो है कहाँ कहाँ पे बनती है। पथरी जो मेन कॉमन चीज़ें होती है वो आपकी kidney, गोल ब्लेडर और आपका यूरिनरी ब्लेडर, पैनक्रियाज, प्रोस्टेट, ये कॉमन सी चीज़ें हैं जहाँ पे अक्सर ज़्यादा सबसे ज़्यादा पथरियाँ बनती हैं। इनमें से सबसे अधिक पथरी जो बनती है वो आपकी kidney में बनती है और गोल ब्लेडर के अंदर बनती है। अब गोल ब्लेडर के अंदर जो पथरी बनती है वो तो आपकी सर्जरी के द्वारा गोल ब्लेडर को काट के उसको हटा देते हैं, वहाँ से रिमूव कर देते हैं, तो उसका तो ऑपरेशन ही होता है गोल ब्लेडर की पथरी का। तो अब बात करते हैं kidney stone के बारे में। Kidney stone आप होती है तो वो क्या होती है, धीरे धीरे दवाइयों से, ठीक है, अधिक मात्रा में पानी पीने से, इन सबको इन सबसे करने से वो धीरे धीरे निकलती रहती है आपके वहाँ से, kidney से निकलेगी, उसके बाद में आपके यूरिनरी ट्रैक्ट में आएगी, उसके बाद में आपके यूरिनरी ब्लेडर के अंदर आके वहाँ से यूरिथ्रा के थ्रू रिमूव हो जाती है बॉडी से, ठीक है। तो ये kidney वाली जो पथरी होती है ऑपरेशन के द्वारा भी इनको भी इनको भी जब बिल्कुल नहीं निकल पाती, कहीं बार अटक जाती हैं, ज़्यादा बड़ा साइज होता है उनका, तो वो ऑपरेशन द्वारा उनको किया जाता है। तो ये तो कॉमन चीज़ होती है जहाँ पे पथरी अधिक मात्रा में बनती हैं। अब मैं बात करता हूँ आपको खाने में क्या चाहिए, डाइट की बात करते हैं यहाँ पे। तो सबसे आप पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं हमें खाना क्या चाहिए। देखो सबसे ज़्यादा मात्रा में तो आपको फ्लूइड लेना होता है, अधिक से अधिक ढाई से तीन लीटर आपको पर डे पानी पीना है, अधिक मात्रा में फ्लूइड लेना है। It should be sufficient to produce urine output दो लीटर पर डे। आपको ढाई से तीन लीटर अगर आप पानी पियोगे पूरे दिन में, तभी आप पूरे दिन में आप ढाई लीटर यूरिन आप आउट कर पाओगे बॉडी से, ठीक है। Diet of rich in fibre, fruits, orange, lemon, apple इत्यादि वेजिटेबल चीज़ें आपको अधिक मात्रा में लेनी है। पानी वाली चीज़ें ज़्यादा लेनी होती है जिनके अंदर पानी अधिक मात्रा में होता है, फाइबर ज़्यादा मात्रा में होता है, ठीक है, ऑरेंज, लेमन, ये सब चीज़ें। मेंटेन एडिक्वेट कैल्शियम। अब यहाँ पे आपको कैल्शियम बंद नहीं करना। अगर आपकी पथरी कैल्शियम से नहीं बन रही है तो आपको कैल्शियम एक मेंटेन रखना अपने बॉडी के अंदर। अगर आप कैल्शियम बंद कर दोगे तो बॉडी के अंदर कैल्शियम की कमी हो जाएगी और वो उससे और भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। आपकी पथरी जो है किस चीज़ से बनी है, आपको वही चीज़ें बंद करनी है। इस रिपोर्ट के अंदर जो पथरी बनी वो ऑक्सलेट की बनी, तो ऑक्सलेट किन चीज़ों में नहीं होता है वो चीज़ें आपको यहाँ पे बता बता रहा हूँ मैं, जो आपको लेनी है, और जिन चीज़ों में होता है वो भी आपको मैं बताऊँगा क्या नहीं खाना आपको। Aim to achieve maintain healthy weight, अपने वेट को मेंटेन करके रखना है, ठीक है। ये नहीं कि आप अपने वेट को ऐसी चीज़ें नहीं खानी ज़्यादा वेट गेन हो जाए, आप ज़्यादा वेट बढ़ जाए, उसको मेंटेन करके रखना होता है। Reduce intake of animal protein, meat and dairy product, ठीक है। मीट एंड डेयरी प्रोडक्ट आपको कम करने हैं। अगर आपको लगता है कि आप मीट की मात्रा, मीट बहुत ज़्यादा मात्रा में खाते हैं, ठीक है, चिकन मटन या कोई भी चीज़ें या डेयरी प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी आपको कम करने हैं, उन चीज़ों को कम करना। ये नहीं आपकी पथरी है तो ये चीज़ आपकी पथरी नहीं बन रही इन चीज़ों से तो आप खाते रहेंगे, आपको फिर भी कम करना है इन चीज़ों को, ठीक है। Specific measurement metabolic evolution and stone conditions, यहाँ पे भी देखो उन्होंने calcium oxalate combine with calcium oxalate phosphate stone, ये सब मिलके बन जाती है, कंबाइंड पथरी बनती है। हाइपर कैल्सीयूरिया, अगर किसी को मेटाबॉलिक प्रोफाइल में प्रॉब्लम है, हाइपर कैल्सीयूरिया यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम रिमूव हो रहा है यूरिन के अंदर, उन लोगों को सजेस्ट किया जाता है यहाँ पे साल्ट रिस्ट्रिक्शन, नमक बहुत कम मात्रा में लेना होता है, नमक बहुत कम मात्रा में लेना होता है। और आपको कैल्शियम सप्लीमेंट लेने हैं with meal, restrict item rich in oxalate, example soya protein है, पालक है, नट्स है। नट्स के अंदर आपके बादाम, अखरोट या बीज वाली चीज़ें आ जाती हैं, स्ट्रॉबेरी, कोकोया, चॉकलेट्स। चॉकलेट्स का ध्यान रखना है, चॉकलेट्स के अंदर भी ऑक्सलेट्स काफ़ी मात्रा में होते हैं। कैरेट, बीट रूट, चुकंदर, ठीक है, रेडिश इत्यादि, ये चीज़ें आपको नहीं लेनी है अगर अधिक मात्रा में आपको कैल्शियम ऑक्सलेट वाली पथरी है तो, ठीक है। इनके अलावा मैं आपको और बता देता हूँ, देखो हमने पीनट है, टमाटर, आपका बैंगन होते हैं जो, पालक, ये चीज़ें आपकी कॉमन होती हैं जिनके अंदर बीज होते हैं। इनके अलावा आपको और भी चीज़ें नहीं खानी है, पीनट है, वेजिटेबल सूप्स होते हैं, पालक और चॉकलेट है, बीट रूट है, ये कॉमन चीज़ें हैं, आपको नहीं खानी। इनके अलावा कुछ और भी चीज़ें होती हैं जो जिनमें बहुत हाई मात्रा में कैल्शियम ऑक्सलेट पाया जाता है, ठीक है। तो ये तो चीज़ें थी यहाँ पे हमें बतानी थी आपको, ये चीज़ें नहीं लेनी है और क्या डाइट थी। चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल ही नहीं खानी है, जिनमें वेरी हाई ऑक्सलेट होते हैं जिस मात्रा में। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो इनमें सबसे ज़्यादा मात्रा में ऑक्सलेट पाया जाता है वो चीज़ें होती है आपकी नट्स, चॉकलेट्स, कोकोया। कोकोया एक फल होता है जिसके अंदर बीज वगैरह पाए जाते हैं ज़्यादा मात्रा में। लेमन पील, लेमन पील का मतलब नींबू का छिलका, इसमें क्या ऑक्सलेट काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। लाइम फील पील, ऑरेंज पील, ठीक है, ये सभी इनके छिलके होते हैं। रूबर्ब एक प्रकार का फल होता है, रूबर्ब भी। बीट्स यानी चुकंदर, स्वीट पटाटो शकरकंदी, स्पिंच पालक, पार्सली एक अजवाइन की तरह है, ये एक पौधा होता है जो खुशबू के लिए साग सब्जियों में या सलाद वगैरह में इन सब में लिया जाता है, ठीक है, हर्बल होता है कि ये, तो इसको भी नहीं लेना होता है। और स्विस कार्ड, स्विस कार्ड एक हरीदार हरी पत्तेदार सब्जी होती है। वाटर क्रेस, ये एक सलाद या सूप वगैरह में इस्तेमाल या सैंडविच वगैरह में इसको इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, वाटर क्रेस। ये सभी चीज़ें आपको इस पर इस्तेमाल नहीं करनी है। इन सब के अंदर हाई मात्रा में ऑक्सलेट पाया जाता है जो आपकी पथरी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो, तो दोस्तों ये एक छोटी सी वीडियो थी हमारी पथरी के बारे में। तो आप सभी रिक्वेस्ट है कि ये आपको समझ में आई होगी। आपसे रिक्वेस्ट भी है कि आप इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में, फ्रेंड्स में, फैमिली मेम्बर्स में जिनको पथरी की शिकायतें हैं। तो हमारा जो तो मेन पथरी का टेस्ट करवाने का मेन कारण यही है कि हमें ये पता चल जाता है कि हमारी पथरी किस चीज़ की बढ़ने लग रही है, तो उस चीज़ को हम बंद कर सकते हैं और अपनी पथरी को बॉडी के अंदर दोबारा बढ़ने से रोक सकते हैं इन चीज़ों के द्वारा। ठीक है, जिस चीज़ की आपकी पथरी बनी है उसी चीज़ को आपको बंद करना है। ये नहीं है कि किसी के कहने से आपको कैल्शियम बंद कर दिया या दूध बंद कर देंगे जी आपकी कैल्शियम की पथरी है, नहीं। कैल्शियम की पथरी है प्रॉपरली अगर वो कैल्शियम से बनने लगे तो आपको फिर वो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही आपको चीज़ें लेनी होंगी और वही चीज़ें बंद करनी होंगी डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही। तो गाइज थैंक यू, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह एक और वीडियो पाने के लिए। और आप हमारे फॉलो भी कर सकते हैं फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, ये हमारे चैनल है, यहाँ पे आप इनसे पे जाके वीडियो देख सकते हैं और भी वीडियो मिल जाएंगे आपको इस तरह की। Guys thank you.